नमस्कार दोस्तो जैसे हम सभी को पता है शामी ने मी A3 स्पेन में रिलीस केर दिया है और इसका स्पेसिफिकेशन भी हमारे सामने है आज में इस स्पेसिफिकेशन के सारी डीटियर्स आप लोगों साथ शेयर करूँगा और बताऊंगा मेरा ओपिंडियन और डिसकस करेंगे कि हम क्या इंडिया में अगर इस स्पेसिफिकेशन से लांच करेंगे क्या स्वामी सरवाइब कर पाएगा इंडिया में अभी जैसे की के 20 जो रेड्मी का निकला है उसमें प्राइस को लेके बहुत ही कंट्रोफर्सी चल रहा है और लोग बिमान कर रहे हैं इसका प्राइस प्राइटि फास्टोगस को रिलीज होगा एंड्रेट पाइड में डूवल सीम रहे है जो कि दोनों ही ने नों और इसका जो सब से ड्रोबैक रहेगा होग इसका डिस्प्ले रहेगा 6.8 इंच का तो जिरो एत इंच का आपका रहेगा लेकिन इसमें HD प्लस डिस्प्ले होगा है तो HD में आशकल कोई नहीं इसकरता है तिंग शाओमी इसे डिस पॉइंट करेंगा हम लोग अगर इसे इंडिया बैसे ही लॉंच किया और इसमें जो प्रोसेसर रहेगा वह होगा और इसके बाद अगर केमरा के बात करूँ तो बैक केमरा यानि की रियर केमरा ट्रिपल स्वाट लेगा 48 प्लास 8 प्लास 2 मेगा पिक्सल का जो की होगा एफ 1.79 एपरेचर जिससे हम लोग 4K वीडियो 30fps और HD वीडियो 1080p वीडियो 30fps में रियागाट कर सकते हैं और इसके फॉंट केमरा रहेगा 32 मेगा पिक्सल का एफ 2.2 एपरेचर तो दोस्तों यह था स्पेसिफिकेशन जेओ स्पेन पे में एफ 3 रिलीज हुआ था लेकिन अगर इस स्पेसिफिकेशन में इंडिया में रिलीज होता है तो एफ फॉंट को पक्का हम श्योर के कोई नहीं खरे देगा कि को अल्रेडी जो K20 रिलीज हुआ उससे लोग अल्रेडी बहुत के साथ एट्री को इंडिया में नहीं लॉंच करेगा एज इंडिया में एट्री का एक फेन बेस है लोग बहुत ही उसकरते है और पहले जो मी एवान और मी एट्व था बहुत ही पोपुलर था ये लेकिन अगर इस एट्री प्लास और सिक्सिक्टिवा स्नेप डगन के साथ रिलिस करता है तो शामी का इंडिया में सर्वाइफ करना बहुत तफ हो जाएगा कि कि अल्रडी लोग डिसपॉइंटेट है के टुए टुए को लेके और एट्री को लेके बहुत जाद एक्सपेक्टेशन है इसका केमरा बहुत ही बरिया होता है अगर हम इसका प्रीडिस लिजर्ड देखे रहाने कि में एट टू देखे तो देखते हैं अभी इसमें क्या लाता है इंडिया में एक्सपेक्टेशन तो हमें बहुत जादा है और के टुएंटी में भी था दोस्तों आप लोग आपका थौट प्लिस कमेंट में शेर कीजिएगा और पता हीगा क्या